श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है आज चंद्रमा की पोजिशन बहुत बढ़िया रहेगी चंद्रमा इस दिन आपकी कुणली में दस्वे भाव में है इस दिन मान सन्मान प्राप्त होगा धन अरजित करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा तो आर्थिक स्थिती और अच्छी होगी दस्वा भाव कर्म भाव है यानि नोकरी बिजनेस आपके प्रोफेशन में आपको काफी लाब मिलेगा नए मोके भी मिल सकते है काम का बोज आप पर जरूर रहेगा और उस वज़े से शायद थोड़ी एनरजी की कमी भी मैसूस हो सकती है दोस्तो एक बात याद रखे चंद्रमा कर्म भाव में होने के कारण आपको कर्म पर विश्वास करना होगा भागय के भरों से बैठने वाला दिन ये नहीं है इस समय में निवेश करना अच्छा रहेगा निवेश से फाइदा होने के योग बन रहे है आपकी तरक्की के नए रास्ते खुल सकते है बस आपको सही दिशा में कर्म करना है और खुद पर विश्वास रखना है दोस्तो इस दिन पिता से सहयोग प्राप्त होगा पैत्रिक संपत्ती से लाब होने की संभावना है घर में खुशी व एकता का माहोल रहेगा धर्न अरजित करने का ये सही समय है स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत जादा अच्छा रहेगा ग्रहों की स्थितिया आपको सपोर्ट कर रही है दामपत्ते जीवन में भी मदूरता रहेगी पती-पत्नी के बीच कोई कड़वा हट है तो वो दूर करने का ये सही मोका है आज आपको प्रेमी की तरफ से धरलाब होने के संकेत है जी हाँ प्रेमी से भावनात्मक सहयोग भी इस समय में मिल सकता है दोस्तो इस दिन आपका स्वास्ट अच्छा रहेगा थोड़ी बहुत कमरदर्थ की शिकायत इस समय में आपको सता सकती है स्वास्ते से जुड़ी समस्याय आती भी है तो कोई छोटी मोटी समस्याय आएगी कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी इस दिन ब्लैक कलर का इस्तिमाल करना आपके लिए लखी साबित होगा और आठ नमबर इस दिन आपके लिए लखी रह सकता है दोस्तों ये राशीफल चंद्र राशी पर आधरित है कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा